स्वागत है आपका ek rasoi में। दोस्तों, क्या आपके हाथ पैरों में दर्द रहता है? क्या आप हर वक्त थके थके से महसूस करते हैं? हर वक्त आपको शरीर में कमजोरी महसूस होती है? तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं एक ऐसा घरेलू नुस्खा जो आपकी इस परेशानी को दूर करेगा। ये नुस्खा बेहद आसान है और कमाल की बात यह है कि इस नुस्खे में हमें जो चीज़ें चाहिए वो हमारे घरों में ही मिल जाएगा, यानी कि कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा नहीं। दोस्तों, इस नुस्खे के लिए हमें चाहिए किशमिश या मुनक्का। ये है किशमिश और ये है मुनक्का। मुनक्का और किशमिश दोनों अंगूर से बनते हैं, फिर भी दोनों के गुणों और फायदों में काफी अंतर होता है। किशमिश छोटे अंगूरों को सुखाकर तैयार किया जाता है, जबकि मुनक्का लाल रंग के बड़े-बड़े अंगूरों से बनाया जाता है। आप देख सकते हैं कि मुनक्का में इस तरह के छोटे बीज होते हैं, लेकिन ये बीज किशमिश में नहीं होते। आप इस नुस्खे के लिए दोनों में से किसी भी चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस हमें यहाँ ध्यान रखना होगा इनकी मात्रा का। किशमिश गर्म तासीर की होती हैं, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन मुनक्का की तासीर किशमिश से भी गर्म होती है, इसीलिए गर्मियों में इन्हें कम खाना चाहिए। अगर आप भी गर्मियों में ये नुस्खा बना रहे हैं तो हम यहाँ जितनी मात्रा बता रहे हैं उतनी ही मात्रा में इन दोनों को खाएं। हमने यहाँ लिए हैं 10 से 12 किशमिश। इसे हम पानी में भिगो लेंगे। दोस्तों, ध्यान रहे कि जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं उन्हें भिगाकर ही खाना चाहिए, इससे उनकी गर्म तासीर का असर कम हो जाता है। तो हमने यहाँ किशमिश पहले से ही भिगो कर रखे थे। अब जाने आपको इसका करना क्या है। आपको ये किशमिश इस पानी के साथ पीस लेना है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हाँ, इसका जो पानी है उसे बिल्कुल ना फेंके। ये पानी भी आपको पी लेना है, ये बहुत फायदेमंद होता है। और अगर आप इसे ऐसे ही नहीं खाना चाहते तो फिर इसे पानी के साथ पीस लें। आपको ये रोजाना सुबह खाली पेट पीना है। ये आपकी हर तरह की कमजोरी को दूर करेगा, चाहे वो शरीर की हो, नसों की कमजोरी हो या फिर आंखों की। यहाँ तक कि खून की कमी में भी ये नुस्खा बेहद लाभकारी है। और वो लोग जो वजन बढ़ाना चाहते हैं वो इसे पीने के 2 घंटे के बाद केला खा सकते हैं। बाकी जिन्हें वजन नहीं बढ़ाना है वो इस पानी को खाली पेट ही पिए, केला ना खाए। वहीं वो लोग जो किशमिश नहीं खा सकते वो अब क्या करें, तो वो लोग मुनक्का का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको मुनक्का भी ऐसे ही खाना है। बाकी एक और तरीका है, आप चाहे तो ये भिगी हुई मुनक्का गुनगुने दूध के साथ खा सकते हैं। पहले मुनक्का खा लें फिर दूध पी लें। लेकिन हाँ, ये जो पानी है जिसमें हमने मुनक्का भिगो रखे थे इसे बिल्कुल नहीं फेंकना है, इसे भी आपको पीना है, क्योंकि मुनक्का में मिलने वाले बहुत सारे पोषक तत्व इस पानी में भी मौजूद हैं। बाकी एक तरीका और है किशमिश और मुनक्का को दूध के साथ खाने का। आप चाहे तो ये भीगे हुए किशमिश या मुनक्का दूध में डालकर उसे बॉईल कर सकते हैं।
फिर जब ये दूध हल्का गुनगुना हो जाए इसे पी ले। अगर आप किशमिश का इस्तेमाल इस नुस्खे में कर रहे हैं तो हम आपको यही कहेंगे कि आप किशमिश दूध के साथ खाएं, वो ज़्यादा फायदेमंद होगा। बाकी मुनक्का आप पानी या दूध कैसे भी खा सकते हैं। आप किशमिश को भी पानी के साथ खा सकते हैं, लेकिन अगर आपको जल्द आराम चाहिए, किशमिश के सभी फायदे चाहिए तो किशमिश का इस्तेमाल दूध के साथ करें। दोस्तों, ये एक नुस्खा आपकी शरीर की कमजोरी को दूर करेगा। किसी भी तरह का दर्द आपके शरीर में क्यों ना हो रहा हो, उस दर्द को दूर कर देगा। बस आपको ये नुस्खा सात दिनों तक करना है। खाली पेट आपको इस नुस्खे को इस्तेमाल करना है। लेकिन हाँ, अगर आपको कब्ज की दिक्कत रहती है तो इसे हफ्ते में दो से तीन बार ही करें। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे द्वारा बताया गया ये नुस्खा इस्तेमाल करते हैं तो हम जानना चाहेंगे कि ये नुस्खा आपके लिए कितना फायदेमंद रहा। बाकी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ek rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।